नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने मंगलवार को बताया कि भारत में अगले साल की शुरुआत में कोरोना वायरस का टीका लगने की उम्मीद है। उन्होंने कहा, हम उम्मीद कर रहे हैं कि अगले साल की शुरुआत में हमारे पास एक से अधिक स्रोतों से देश में टीका होना चाहिए। ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक के दौरान हर्षवर्धन ने कहा कि हमारे विशेषज्ञ समूह देश में वैक्सीन के वितरण को कैसे शुरू करें, इसकी योजना बनाने के लिए रणनीति तैयार कर रहे हैं। 20 अक्टूबर से चलेगी तीन सौ बानवे नए festival special train. Jharkhand, Bihar और पश्चिम बंगाल समेत पूरे देश में तीन सौ बानवे नई ट्रेनें चलेगी। बता दें कि दुर्गा पूजा से ठीक पहले चलने वाली ये सभी ट्रेनें स्पेशल ट्रेन के रूप में चलाई जा रही है। रेलवे बोर्ड ने ट्रेन की सूची जारी कर दी है और उन्होंने कहा है कि ट्रेनें 20 अक्टूबर से 30 नवंबर के बीच फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन के रूप में चलेंगी। रेलवे बोर्ड ने मंगलवार को ट्रेनों की पूरी लिस्ट भी जारी कर दी है। बता दें कि इनमें से झारखंड में चलने वाली ट्रेनें हटिया लोकमान्य तिलक टर्मिनल, हटिया यशवंतपुर, टाटा यशवंतपुर, रांची हावड़ा, टाटा हावड़ा, ranchi patna, रांची जयनगर व टाटा पटना ट्रेनें हैं। सीबीएसई दसवीं परीक्षा 2021 के पैटर्न में हुए कई बदलाव। सीबीएसई ने दसवीं वार्षिक परीक्षा 2021 के प्रश्न पत्र पैटर्न में कई बदलाव किए हैं। बता दें कि गणित विषय के वैकल्पिक प्रश्नों को हटा दिया गया है। परीक्षार्थियों को एक अंक के सवाल का जवाब बहुत कम शब्दों में देना होगा। वहीं विज्ञान विषय में दो अंक के प्रश्नों को हटा दिया गया है। बता दें कि इनमें केवल एक, तीन और पाँच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। झारखंड में 701 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से तीन सौ चौंसठ, बोकारो अड़तीस, चतरा एक, देवघर आठ, धनबाद अट्ठाईस, दुमका अठारह, पूर्वी सिंहभूम अड़तालीस, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह पाँच, गोड्डा पंद्रह, गुमला अठारह, हजारीबाग बारह, जामताड़ा पंद्रह, खूंटी पाँच, कोडरमा सत्रह, लातेहार सत्रह, लोहरदगा बारह, पाकुड़ चार, पलामू आठ, रामगढ़ सात, साहेबगंज पाँच, सरायकेला बीस, सिमडेगा तीन और पश्चिमी सिंहभूम से अठारह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तिरानवे हजार सात सौ छत्तीस है, जबकि पचासी हजार तीन सौ चौदह लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ पाँच की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बहत्तर लाख सैंतीस हजार बयासी है, जबकि बासठ लाख अंठानवे हजार छह सौ पंचानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख दस हजार छह सौ सत्रह की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तिरसठ हजार पाँच सौ बीस मिले हैं, जबकि तिहत्तर हजार नौ सौ तीन लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड की ग्राम पंचायतों को सैटेलाइट ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। झारखंड की ग्राम पंचायतों को सैटेलाइट ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। इसका काम ह्यूजेज इंडिया को सौंपा गया है। बता दें कि ह्यूजेज इंडिया भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की जी सेट उन्नीस और जी सेट ग्यारह सैटेलाइट की क्षमता का ह्यूजेज जुपिटर प्रणाली के साथ इस्तेमाल करते हुए प्रत्येक ग्राम पंचायतों को इंटरनेट सेवा से जोड़ेगी। सरकार ने अगस्त 2021 तक देश की सभी अढ़ाई लाख ग्राम पंचायतों का हाई स्पीड ब्रॉडबैंड सेवा से जोड़ने का लक्ष्य रखा है।
झारखंड के चार जिले अब भी रेड जोन में। झारखंड में कोरोना संक्रमण की दर कम होने के बावजूद चार जिले रांची, रामगढ़, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला में अब भी खतरा बरकरार है। बता दें कि इन जिलों को रेड जोन में रखा गया है। झारखंड में संक्रमण की औसत दर दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत है, जबकि उक्त चारों जिलों में यह दर अधिक है। पश्चिमी सिंहभूम जिला में पुलिसिंग कंट्रोल अरेंजमेंट के तहत कई नए कैंप बनेंगे डीजीपी। पश्चिमी सिंहभूम जिला में पुलिसिंग के कंट्रोल अरेंजमेंट के तहत कई नए कैंप बनाए जाएंगे। साथ ही कई कैंपों में तैनात किए गए जवानों को भी बदला जाएगा। मंगलवार को झारखंड के डीजीपी एम विष्णुवर्धन राव ने पश्चिमी सिंहभूम जिला के मुख्यालय चाईबासा में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कही। उन्होंने कहा कि जिला में जहां भी माओवादी की गतिविधि देखने को मिलेगी उन पर कठोर कार्रवाई होगी। जैप और होमगार्ड के जवानों का धरना जारी। मोराबादी में जैप के अभ्यर्थी और होमगार्ड के जवानों का मंगलवार को आठवें दिन भी धरना प्रदर्शन जारी रहा। बता दें कि धरना पर बैठे अभ्यर्थियों और जवानों से मिलने कुछ नेता पहुंचे और आश्वासन देने के बाद चले गए। धरना पर बैठे अभ्यर्थियों और जवानों का कहना है कि दिन प्रतिदिन उनकी स्थिति खराब होती जा रही है, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। हर दिन अलग अलग लोग आते हैं और अपनी बातें रखकर वापस चले जाते हैं। उन्होंने कहा कि जब तक सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं करती है तब तक धरना जारी रहेगा। छह राज्यों में फंसे चौबीस सौ प्रवासी झारखंडियों ने घर वापसी के लिए लगाई गुहार। देश के विभिन्न राज्यों में करीब चौबीस सौ प्रवासी झारखंडी फंसे हुए हैं। उन्हें झारखंड वापसी में मुश्किलें हो रही है। देश के छह राज्यों में फंसे इन प्रवासी श्रमिकों ने झारखंड सरकार से अपनी घर वापसी की गुहार लगाई है। श्रम विभाग के पदाधिकारी राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष के सहयोग से फंसे लोगों की वापसी में जुट गए हैं। बता दें कि मुख्य रूप से तमिलनाडु, लद्दाख, गुजरात, आंध्र प्रदेश, दिल्ली और दमन में झारखंड के लोग फंसे हुए हैं। झारखंड में मंगलवार को सात की मौत हुई, जो चतरा से एक, धनबाद से दो और रांची से चार की मौत हुई है। मंगलवार को आठ सौ तिरपन मरीज स्वस्थ हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची छब्बीस सौ अट्ठाईस, पूर्वी सिंहभूम चौदह सौ अड़सठ, धनबाद चार सौ पंद्रह, सरायकेला तीन सौ तेईस, बोकारो तीन सौ सात, हजारीबाग दो सौ अड़तालीस, खूंटी दो सौ दस, कोडरमा एक सौ चौरासी, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ अस्सी, लोहरदगा एक सौ पचास, दुमका एक सौ पचास, गुमला एक सौ पचास, लातेहार एक सौ छियालीस, रामगढ़ एक सौ तैंतालीस, गिरिडीह एक सौ तेईस, जामताड़ा एक सौ पंद्रह, चतरा एक सौ पंद्रह, सिमडेगा एक सौ बारह, गोड्डा निन्यानवे, गढ़वा पंचानवे, देवघर सतहत्तर, साहेबगंज सत्तर, पलामू पचपन, पाकुड़ से चौवन मरीज एक्टिव हैं। राज्य में महिलाएं एवं बेटियां सुरक्षित नहीं, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने झारखंड की महिलाएं एवं बेटियों की सुरक्षा को लेकर हेमंत सरकार पर बड़ा हमला किया है। उन्होंने कहा कि झारखंड में महिलाएं एवं बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में आदिवासी, दलित महिलाओं एवं बच्चियों के साथ हृदय विचारक, अमानवीय और बर्बरतापूर्वक अत्याचार हो रहा है। चार वर्ष की बच्चियों से लेकर आश्रम में साध्वी तक सुरक्षित नहीं है। अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि झारखंड पुलिस के आंकड़े की माने तो जनवरी से जुलाई 2020 के बीच एक हज़ार तैंतीस बच्चों के साथ दरिंदगी की रिपोर्ट आई है।
यानी प्रतिदिन पाँच बच्चियों के साथ दुष्कर्म की घटना हो रही है। आयुष्मान भारत स्कीम के तहत रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित करे रांची उपायुक्त। आयुष्मान भारत के तहत संचालित योजनाओं और एएनसी रजिस्ट्रेशन को लेकर मंगलवार को श्याम प्रसाद मुखर्जी सभागार में बैठक हुई। डीसी छवि रंजन ने कहा कि अस्पताल पहुँचने वाले लाभुक मरीजों के आयुष्मान भारत स्कीम के तहत रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित कराएँ। बलात्कार की बढ़ती घटना के विरोध में भाजपा महिला मोर्चा ने निकाला कैंडल मार्च। भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा रांची महानगर जिला द्वारा कैंडल मार्च निकालकर बढ़ती बलात्कार की घटनाओं के विरोध में प्रदर्शन किया गया। बता दें कि रांची जिला अध्यक्ष के के गुप्ता ने कहा, झारखंड में बेटियाँ अब सुरक्षित नहीं है, प्रत्येक दिन कोई न कोई बलात्कार की घटना हो रही है। 1250 पासपोर्ट और 10 लाख की बरामदगी मामले की जाँच में जुटी पुलिस। रांची पुलिस ने बिरसा चौक के समीप एक कार से 1250 पासपोर्ट और दस लाख उनतीस हजार रुपए की बरामदगी मामले की जाँच शुरू कर दी है। बता दें कि पुलिस हिरासत में लिए गए आरोपी राजेश प्रसाद से लगातार पूछताछ कर रही है। हालाँकि मुख्य आरोपी चुटिया निवासी राजेश सिंह पुलिस की गिरफ्तार से बाहर है। कृषि ऋण भुगतान में किसानों को जल्द मिलेगी राहत, मंत्री। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि राज्य के कृषकों को सुदृढ़ करने की दिशा में सरकार तेजी से काम कर रही है। सरकार ऐसे किसानों को सूचीबद्ध कर रही है जिन्होंने विभिन्न बैंकों से ऋण लिया है और वह चुकाने में असफल रहे हैं। ऐसे किसानों के ऋण माफी की दिशा में काम किया जा रहा है। लातेहार में पुलिस और उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। लातेहार जिला के चंदवा थाना क्षेत्र के जरमा जंगल में मंगलवार की शाम पुलिस और प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीपीसी के बीच लगभग एक घंटा मुठभेड़ हुई। बता दें कि इस मुठभेड़ में कुछ उग्रवादियों को गोली लगने की संभावना जताई जा रही है। जानकारी के अनुसार पुलिस को सूचना मिली थी कि जंगल में उग्रवादी जमे हुए हैं। सूचना के बाद पुलिस की टीम उग्रवादियों के खिलाफ छापेमारी के लिए टीम बनाकर रवाना हुई। कड़ी मेहनत से पॉजिटिविटी रेट को शून्य तक लाना है धनबाद उपायुक्त। कोविड 19 मरीज की सेवा में लगे चिकित्सक, पैरामेडिकल स्टाफ, एएनएम, जीएनएम के सहयोग से जिला प्रशासन ने कोरोना पॉजिटिविटी रेट को कम करके दिखाया है। हम सब मिलकर 30 लाख लोगों की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। हर कोरोना वॉरियर्स की सुरक्षा जिला प्रशासन के लिए सर्वोपरि है। सबको मिलकर पॉजिटिविटी रेट को जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत से जीरो प्रतिशत तक लाना है। उक्त बातें उपायुक्त सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार धनबाद उमाशंकर सिंह ने मंगलवार को कही। भीम आर्मी ने किया चक्का जाम का समर्थन। भीम आर्मी की प्रदेश महिला अध्यक्ष प्रभा देवी ने 15 अक्टूबर के चक्का जाम का समर्थन किया है। मंगलवार को केंद्रीय सरना समिति एवं अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की एक बैठक हटिया में हुई। बैठक के बाद प्रभा देवी ने कहा कि सरना कोड की मांग आदिवासियों की जायज मांग है।
जे टेट और पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों से मिली विधायक दीपिका। कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह और प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष आदित्य विक्रम जायसवाल ने मंगलवार को मोराबादी में आंदोलनरत जेटेट एवं पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों से मुलाकात कर उनकी मांगों से अवगत हुए तथा भरोसा दिलाया कि आप लोगों की मांगों के प्रति हम सब गंभीर व संवेदनशील हैं। दीपिका पांडे सिंह ने कहा कि राज्य के मौजूदा महागठबंधन हेमंत सरकार काफ़ी संवेदनशील है। हम आप सभी के आंदोलन और मांगों को पार्टी फोरम एवं सरकार तक पहुंचाने के लिए आए हैं। मुख्यमंत्री के 100 करोड़ मानहानि मामले की अगली सुनवाई 20 को। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren की ओर से दर्ज शिकायतवाद मामले में मंगलवार को सब जज वन वैशाली श्रीवास्तव की अदालत में सुनवाई हुई। मामले में निशिकांत दुबे और फेसबुक अधिवक्ता के माध्यम से कोर्ट में उपस्थित हुए दोनों प्रतिवादियों ने अपना पक्ष रखते हुए कोर्ट से समय मांगा है। बता दें कि मामले में अदालत में सुनवाई के बाद 20 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की गई है। अंतर्राज्यीय बसों के परिचालन पर रोक लगाए मंत्री। परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने सोमवार को विभागीय समीक्षा के दौरान बिहार और अन्य राज्यों में बसों के आवागमन की सूचनाओं पर कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश अधिकारियों को दिया है। उन्होंने कहा कि अगर इस बसों के परिचालन पर रोक लगी है तो विभाग को सुनिश्चित करना चाहिए कि रोक प्रभावी हो। विभाग में अधिकारियों की कमी नहीं है, सभी मिलकर काम करेंगे तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। टमाटर की खेती पर वायरस का अटैक से किसान परेशान। पूरे झारखंड में टमाटर की खेती के लिए मशहूर पटमदा के किसान इन दिनों अज्ञात वायरस की वजह से परेशान हैं। बता दें कि टमाटर की फसल वायरस से बर्बाद हो रही है। इस समस्या के निदान के लिए कुछ किसान बाबाओं का चक्कर भी काट रहे हैं। बता दें कि किसानों ने बताया कि बीज कंपनी या विशेषज्ञों के निर्देशानुसार कीटनाशकों के लगातार छिड़काव के बावजूद भी इसमें सुधार नहीं होने से किसान के साथ उन लोगों को भी चिंता सता रही है। बिरसा मुंडा की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाएगा आरएसएस। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यवाहक भैयाजी जोशी ने कहा कि देश के किसी भी जिले में रहने वाले वनवासी समाज के लोगों को कठिनाई नहीं होनी चाहिए। उनकी हर तरह की चिंता हमें ही करनी होगी। यह देखने का काम वनवासी कल्याण आश्रम के कार्यकर्ता करेंगे। वे गांवों में वनवासी परिवार के पास जाकर देखेंगे कि कोई भूखा तो नहीं रह रहा है। उन्होंने कहा कि भगवान बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में पूरे देश में मनाया जाएगा। गुमला जिला में पांचवी की छात्रा से पाँच युवकों के द्वारा दुष्कर्म का मामला सामने आया है। बता दें कि मामला गुमला जिला के चैनपुर थाना क्षेत्र के हारा डीपा गाँव का है। पाँच लाख रुपए का इनामी भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर बोयदा पाहन सहित चार नक्सलियों ने सरेंडर किया है। सीएम Hemant Soren की भाभी सीता सोरेन ने फिर से निशाना साध बोली, सीसीएल प्रबंधक टाना भक्तों को घर से बेघर करने की कोशिश कर रहे हैं।
सिमडेगा के कोलेबिरा डैम में डूबने से दो सगे भाई बहन की मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार गुमला जिला से अपने मौसा मौसी के घर आए थे। पलामू जिला में चतुर्थवर्गीय कर्मचारी के पद पर नियुक्त कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र दिया गया। धनबाद के आरा मोड़ से लेकर मटकुरिया तक फ्लाई ओवर को लेकर डीसी उमाशंकर सिंह ने पथ निर्माण विभाग के साथ बैठक की। रांची सांसद संजय ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का हाल जाना, उन्होंने स्वास्थ्य की जानकारी ली। धन्यवाद। कल का सवाल का जवाब में से हमें सबसे अच्छा जवाब संजय कुमार अंबेडकर जी का लगा, तो इसी तरह से अपना सुझाव देते रहे। आज का सवाल, झारखंड सरकार कौन सा कदम उठाए जिससे राज्य के महिलाओं को संपूर्ण सुरक्षा मिल सके? आप अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.